आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरी फेवरेट रेसिपी जो है मटर की घुगनी। ऐसे तो बिहार में घुगनी जो है वो काले चने से बनती है, बट मटर से भी हम इसे बनाते हैं और इसमें आलू का भी इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए आज मैं ये बहुत ही लाजवाब रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। आज इस घुगनी को हम बिना प्याज और लहसुन के बनाएँगे, तो यकीन मानिए ये बहुत लाजवाब बनकर आएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ मैं दो कप पीले वाले मटर ले रही हूँ जो मार्केट में बहुत ईज़िली अवेलेबल होते हैं। उसे रात भर भिगो कर मैंने रख दिया था और उसी के साथ एक बड़े साइज़ का आलू ले रही हूँ, आप देख सकते हो, और इसे छील करके हम मोटे-मोटे टुकड़ों में काट लेंगे। आलू टोटली ऑप्शनल है, अगर आप ना पसंद करते हो तो आप इसे अवॉइड कर सकते हो। अदरवाइज़ अगर बड़े साइज़ के ना हो तो आप छोटे साइज़ के दो आलू का इस्तेमाल कर सकते हो या बड़े साइज़ के कर सकते हो, या और चाहो तो आप और भी डाल सकते हो। मैं एक आलू का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब यहाँ प्रेशर कुकर लेंगे गैस पर और उसमें ये भीगे हुए मटर जो है मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ प्रेशर कुकर के अंदर, और साथ में जो मैंने आलू कट करके धो लिया था उसे डाल देंगे। इसी के साथ इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ और एक छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर डाल रही हूँ। प्रेशर कुकर के ढक्कन को अब लगा देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम छः से सात विसल आने तक मटर और आलू को पका लेंगे। तो जब तक ये मटर पकता है, चलिए एक मसाला तैयार कर लेते हैं। गैस पे एक पैन ले रही हूँ और फ्लेम को मीडियम पे ही रखेंगे और इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले, जिसमें है 10 से 12 लाल मिर्च, दो चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, एक स्टार एनिस, पाँच से छः लौंग, पाँच से छः हरी इलायची, दो बड़ी इलायची और साथ में मैंने डाला है एक चम्मच गोल मिर्च। इन सबको हमें अच्छे से मीडियम फ्लेम पे थर्टी टू फोर्टी सेकेंड के लिए भून लेना है, जब तक कि इसमें से एक खुशबू ना आने लगे। उसके बाद इसे ट्रांसफ़र करेंगे हम मिक्सी के जार में और इसे दरदरा पीस लेंगे। यहाँ मैं आपको दिखा देती हूँ बिल्कुल इसी तरीके से। तो ये मसाला बहुत ही लाजवाब बनकर आता है। इसे स्टोर कर ले किसी भी एयर टाइट कंटेनर में और जब कभी भी हमें कोई कुछ बनाना हो तो आप इस मसाले का इस्तेमाल करें। बहुत यम बनकर आती है सब्ज़ी, तो आप भी ज़रूर से इस मसाले को एक बार ट्राई करें। तो चलिए अब कुकर को चेक कर लेते हैं। यहाँ प्रेशर रिलीज़ हो चुका है और देखती हूँ मटर को। ये देखिए बिल्कुल गल गए हैं अच्छे से मटर। मैं आपको यहाँ चेक करके भी दिखा देती हूँ, प्रेस करके। ये देखिए किस तरीके से मटर जो है वो गल चुके हैं और आलू भी गल चुकी है।
अब इसको एक तड़का लगाते हैं। तो तड़के के लिए मैंने गैस पे एक कढ़ाई ली है और उसमें ऐड करेंगे सरसों का तेल। तेल जब गर्म हो जाए तो उसमें एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे और उसी के साथ दो तेज पत्ते डाल रही हूँ तोड़ के। जीरा जब चटक जाए तब इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच हींग। अब इसमें ऐड करेंगे हम one tablespoon chopped ginger, I mean अदरक, और इसी के साथ इसमें मैं डाल रही हूँ तीन हरी मिर्च जिसे मैंने बारीक कट कर लिया था। इनको कुछ सेकंड्स के लिए हमें सौटे करना है और गैस की फ्लेम को आप मीडियम पे ही रखें, नहीं तो जो जिंजर है वो जल जाएगी। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ इसमें तीन मीडियम साइज़ के टमाटर जिसे मैंने महीन महीन कट कर लिया था। अब इसको अच्छे से मिलाते हुए हमें कुक कर लेना है तकरीबन थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स के लिए, ताकि जो टमाटर है वो थोड़ा सा गल जाए। कुछ देर के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हमारे मसाले जो हमने तैयार करे थे, वन टेबल स्पून, साथ में थोड़ी सी हल्दी, क्योंकि हल्दी ऑलरेडी एडेड है मटर में, और उसके बाद आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। फिर इसमें डालेंगे नमक। ध्यान रखें कि नमक हमने मटर में भी डाला था तो उसी हिसाब से डालें, और वन टेबल स्पून कसूरी मेथी। इन सबको अब हमें अच्छे से मिला लेना है और एक मिनट के लिए हम इसे कुक कर लेंगे। तो यहाँ ऑलरेडी टमाटर जो है वो पहले से गल चुकी है, मसालों को बस हमें कुक करना है और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे हमारे प्रेशर कुक्ड मटर और आलू। और देखिए यहाँ पे ये कितने अच्छे तरीके से गल चुके हैं और बस अब हमें इन सबको अच्छे से मिला लेना है। और जो आलू के बड़े-बड़े चंक्स थे उन्हें ऐसे ही बिल्कुल मिलाते हुए हमें तोड़ लेना है। तो एकदम महीन नहीं करना, थोड़ा-थोड़ा बस इसको तोड़ लें ताकि हमारी जो ग्रेवी है वो थिक हो जाए। बस अब इसको थोड़ी देर के लिए हम इसको इसी तरीके से मसलते हुए मिला लेंगे मसालों के साथ और ढक करके हमें दो मिनट कुक कर लेना है। जब कभी भी आपको प्याज लहसुन ना खाना हो, कोई ऐसा ओकेज़न हो, तो ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करें और यकीन मानिए ये सबको इतनी पसंद आएगी कि आप इसे नॉर्मल डे पे भी बनाओगे। तो यहाँ जो मसाले हैं वो अच्छे से भुन चुके हैं, आप साइड में देख सकते हो तेल जो है वो छोड़ रही है। अब बस इस पॉइंट पे हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितनी लाजवाब दिख रही है ये। तो यहाँ मैं एक ग्लास पानी ऐड कर रही हूँ। पानी बिल्कुल आप अपनी ग्रेवी के कंसिस्टेंसी के हिसाब से मिलाएं और इसको अच्छे से मिला करके ढक करके हमें तीन से चार मिनट और कुक कर लेना है।
एक बार आप भी बनाएँ अपने घर में ये बिना प्याज लहसुन के मटर की घुगनी और यकीन मानिए ये सबको बहुत पसंद आएगी। और कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी और आपके फ्रेंड्स और फैमिली में सबने इसे कितना एंजॉय किया। तो यहाँ हमारी मटर घुगनी बनकर तैयार है। इसे गार्निश करेंगे कुछ हरे धनिए के पत्ते के साथ और गर्मा गर्म सर्व करेंगे पूरी, पराठा, राइस, जिस किसी के भी साथ आपको खाना पसंद है। बिहार में ये रेसिपी आपको हर नुक्कड़ पे मिलेगी। समोसे, कचौड़ी, सब किसी के साथ ये एकदम परफेक्ट जाती है। तो है ना ये लाजवाब सी रेसिपी। देखने में ये जितनी यम लग रही है, यकीन मानिए खाने में उससे दो गुना थी। तो अब इसे मैं सर्व कर रही हूँ आज पूरी के साथ। तो मेरी आज की लंच की थाली में थी पूरी, मटर की घुगनी, खीरे का सलाद और मिर्च का अचार, साथ में बहुत ही फ्रेश और लाजवाब दही। तो आप भी ज़रूर से ऐसी एक थाली इंजॉय करें किसी दिन। और मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलती हूँ एक ऐसी ही लाजवाब सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खाते रहिए, खिलाते रहिए, अपना ख्याल रखिए और मेरी वीडियो देखते रहिए। Thank you so much and bye bye.